वेल्कम बैक तो मैं यूटूब चैनल, CA Dreamers आज हम बात करेंगे अबाउट अदिट ओफ लोकल बॉडिस लोकल बॉडिस क्या होती है उनका ओडित कैसी होता है क्या प्रोसीजर होता है लोकल बॉडिस का ओडित करने के लिए इस टॉपिक को मैंने अपने नोट से कवर किया है मैंने कोई भी पॉइंट इसकिप नहीं किया है हर पॉइंट को शॉट में लिख लिया है अगर अपने नोट से पढ़ने में और पढ़ाने में दोनों में ही बहुत एजी हो जाता है अगर हम किसी भी topic को short points में लिख लेती हैं तो वो समयज में बहुत असानी से आ जाते हैं अगर आपको इसमें कोई भी point में कोई problem है तो आप comment section में पूश सकते हैं बता सकते हैं अगर आप कहेंगे तो मैं इसको अपनी book से भी cover कर दूँगी सबसे पहले बात करते हैं कि local body क्या होती है local body can be understood as administration of a locality जैसे हम सब को पता है कि local body भी एक government authority होती है government entity होती है तो जो लोकालिटी का administration करें उसको local body कहते हैं मतलब जो भी locality का locality को look after करती है जो locality के लिए rules and regulations बनाती है उसके लिए expenditure करती है उसको local body कहा जाता है local body का main sources of revenue क्या क्या होते है जो भी हम taxes on property pay करते हैं जो भी tax on profession लगता है subsidy from central government and state government, interest, rental income ये सारे local bodies के main sources of revenue होते हैं जो के हम by way of tax, interest, rental income पे करते हैं उसके main sources of expenditure क्या होते हैं local body कहां-खां पर expenditure करती हैं general administration में, tax collection में जो उसके expenditure होते हैं public health यानि कि जो local body या जो government hospitals होते हैं वो भी local body ही बनबाती है उसका administration उसका look after भी local body ही करती है जो public safety के लिए expenditure करे जाते हैं यानि कि जो camera बगारा लगवा देते हैं वो सारे local body के expenditures होते हैं public works का मतलब क्या हुआ है जो भी roads बनती है या फिर जो water seaway system बनता है या उसका look after किया जाता है उसको manage किया जाता है वो सारे local body के expenditure होते हैं पब्लिक education के लिए यानि कि जो schools बन बादी जाते हैं government schools जो होते हैं वो सब local body उसका administration के लिए responsible होती है बुक में देख लेते हैं इसको कैसे लिखा था meaning of local body a local body may be understood administration of a locality मतलब जो locality का administration करें उसको local body कहते हैं जैसे कि locality में क्या क्या है गा village, town, city या कोई area smaller than a state है तो वो सारे local body में cover होते हैं revenue and expenditure क्या क्या होते हैं these bodies drive their revenues from a number of sources आपज जैसे का